Hello everyone, welcome to Study Simplified. Today we are going to do a topic Mahajanpad. So, what is the meaning of Mahajanpad? देखो, जना मीन्स होता है पीपल, ठीक है, एंड पद, पद मीन्स होता है foot. So janpad means land where people live. और जब जनपद ग्रो करते जाते हैं और एक बड़ा साइज ऑक्यूपाई कर लेता है तो उसको महाजनपद कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब बहुत सारे जनपद मिलके एक महाजनपद बनाता है, ठीक है। सो, हम देख पा रहे हैं इस टेबल में 16 महाजनपद दे रखा है, बट क्या केवल 16 महाजनपद हुआ करते थे? तो नहीं, एक्चुअली बहुत सारे महाजनपद थे, बट जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थे वो ये 16 महाजनपद इमर्ज हुए, ठीक है। ये बात कब की है? तो ये बात है सिक्स्थ सेंचुरी की, जब लेटर वैदिक एज का एंड हो गया एंड छोटे-छोटे किंगडम्स डेवलप हो गए, ठीक है। तो मोस्ट 16 इंपॉर्टेंट किंगडम्स ये टेबल में दे रखा है जो इमर्ज हुए, और इसके बाद भी जो चार पावरफुल थे वो इमर्ज हुए, और फाइनली लास्ट में मगध जो अल्टीमेटली सुपर पावर होके इमर्ज हुआ। तो ये सारी स्टोरी हम देखेंगे, बट इसके पहले ये देखते हैं हम कि महाजनपद के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है हमें मिलता कहाँ से है। So Buddhist literature Anguttara Nikaya and Mahavastu, ठीक है, और एक जैन लिटरेचर भगवती सुत्ता। तो यहाँ से हम लोग को लिस्ट ऑफ 16 महाजनपद के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। तो ये इम्पॉर्टेंट है, ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, स्टेट पीसीएस के एग्जाम्स में प्लस यूपीएससी में भी ऐसा क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो ये आप याद कर लीजिएगा, Buddhist literature Anguttara Nikaya and Mahavastu, Jain literature Bhagavati Sutta, ठीक है। यहाँ से हमें 16 महाजनपद के इंफॉर्मेशन के बारे में पता चलता है, ठीक है। अब देखो, महाजनपद जो है वो दो टाइप के होते थे, मोनार्क एंड नॉन मोनार्कल, ठीक है। नॉन मोनार्कल बोले तो रिपब्लिक, जो कि आज के टर्म में हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं, दो टाइप के होते थे। तो जो मोनार्कियल स्टेट था वो कौन-कौन से थे? अंगा, मगध, काशी, कोशला, वत्सा, ठीक है। ये एक बार आप रीड कर लीजिएगा, ये आपको याद नहीं करना है, ठीक है। और अगर रिपब्लिकन स्टेट के बारे में बात करें, मीन्स नॉन मोनार्कल स्टेट, तो वो कौन-कौन से थे? वज्जी, माला, कुरु, पंचाल, कंबोज, साक्या, है ना। तो ये देख लीजिए।
तो हमें इंफॉर्मेशन पता चला बुद्धिस्ट लिटरेचर से, महाजनपद दो टाइप के होते थे, मोनार्कियल एंड नॉन मोनार्कियल, ये भी हम लोगों ने देखा, ठीक है। अब हम आगे आएंगे तो हम देखेंगे राइज ऑफ मगध, मगर इसके पहले अब हम टेबल पे चलते हैं, ठीक है। अब ये देखिए, ये टेबल आपको अच्छे से याद करना है क्योंकि ये आरआरबी के एग्ज़ाम्स में, बिहार एसआई के एग्ज़ाम्स में एंड इवन वन डे जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं ना, उसमें कई बार इस टेबल से क्वेश्चन आया है। मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। पहला महाजनपद देखिए, ये है अंगा, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या हुआ करती थी? चांपा। चांपा बोल लो या चांपा। तो ये जो सिक्सटीन महाजनपद है और इसके कैपिटल है, ये हमें बाई हार्ट होना चाहिए। और ये जो अंगा है ये कहाँ पे पड़ता था? तो ये बिहार के भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है। ये इसका ओल्डर नेम था, आज के डेट में नाम नहीं है ये, बट ठीक है, आपको ये याद रखना है। सेकंड महाजनपद था मगध, ठीक है। उसका कैपिटल होता था राजगीर, ठीक है, पाटलिपुत्रा, वो वाला एरिया, ठीक है। तो आप नाम से समझ सक रहे होंगे कि मगध भी बिहार में ही था, ठीक है। थर्ड वाला देखते हैं वज्जी, उसका कैपिटल हुआ करता था वैशाली, ठीक है। फोर्थ वन माला, जिसका कैपिटल हुआ करता था कुशीनारा, ठीक है। ये आपको याद करना है, ये ओल्ड नेम्स हैं, आज के डेट में नेम चेंज हो गया है। जैसे कि ये जो माला है ये डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ गोरखपुर वाला एरिया है यूपी का, ठीक है। फिफ्थ देखें काशी, जिसकी कैपिटल बनारस है, जो आज के डेट में भी यही है, बनारस सब कोई जानते होंगे। सिक्स्थ कोशला, अब इसका कैपिटल अयोध्या हुआ करता था, ठीक है। और ये district of Faizabad in UP उस टाइम पड़ता था, ठीक है। सेवेंथ वत्सा, ठीक है, इसकी कैपिटल हुआ करती थी कौशाम्बी। एट छेदी, इसकी कैपिटल होती थी शक्तिमती। नाइन्थ कुरु, जिसकी कैपिटल होती थी इंद्रप्रस्थ। पंचाला, इसकी कैपिटल हुआ करती थी कंपिला। सूर्यसेन, इसकी कैपिटल होती थी मथुरा, ठीक है। ये जो भी महाजनपद है उसका कैपिटल आपको बाई हार्ट करना ही होगा। अब देखो ये क्वेश्चन तो बीपीएससी में आया हुआ है, मत्स्य, मत्स्य का कैपिटल क्या था? तो विराटनगर था, ये बीपीएससी में आया हुआ है क्वेश्चन। अब देखो मत-, मत्स्य जो है वो बेसिकली राजस्थान में पड़ता था, ठीक है। विराटनगर इसकी कैपिटल हुआ करती थी।
थर्टींथ अवंती, जो कि एमपी के एरिया में आता था, ठीक है, और इसकी कैपिटल हुआ करती थी उज्जैन, ठीक है, उज्जैन इसका कैपिटल हुआ करता था। फोर्टीन्थ नंबर बात करें तो अश्मक, ठीक है, इसकी कैपिटल हुआ करती थी पोटाना या पटेली, ठीक है, और ये एकमात्र ऐसा महाजनपद था जो साउथ में था, ठीक है, साउथ के तरफ था, बाकी सारे नॉर्थ में थे। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है एग्जाम में, स्टेट पीसीएस के एग्जाम में आ चुका है कि एकमात्र महाजनपद कौन सा था जो साउथ में था, तो उसका आंसर होगा अस्मक, ठीक है। नेक्स्ट देखें तो गंधारा, उसका कैपिटल होता था तक्षशिला, ठीक है, ये आज के डेट में पाकिस्तान में पड़ता है। और सिक्सटीन्थ नंबर काम्बोजा, इसका कैपिटल होता था राजापुर, ठीक है। तो ये जो सिक्सटीन महाजनपद दे रखा है इसको आप कैपिटल अच्छे से याद कर लीजिएगा और इसका इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलता है ये पढ़ लेना है, ठीक है। अब जैसा कि मैंने को आपको बताया सिक्सटीन महाजनपद थे, ठीक है। अब सिक्सटीन में भी कितने रह गए, फोर। जो मोस्ट पावरफुल था वो फोर दूसरे किंगडम्स को अपने में ऐड कर लिया, ठीक है। जैसे राजा लोग क्या होता है, दूसरे राजाओं को हरा के उनका किंगडम अपने में ले लेता है, तो सिंपली इसमें भी ऐसा ही हुआ, फोर किंगडम रह गया। अब ये फोर, ये लोग क्या किए, स्ट्रगल किए six B C to four B C में कि कौन सुपर में, कौन ज़्यादा सुप्रीम होगा, ठीक है। और इस तरीके से अल्टीमेटली जो मगध है ना वो इमर्ज किया as super power and most prosperous kingdom in North India, Magadh, ठीक है। तो अब ऐसा क्यों हुआ कि मगध मोस्ट सुपर पावर बना, तो इसका भी है रीज़न देखते हैं। देखो राइज ऑफ मगध, पहले ये देख लो, the political history of India from sixth century BC onward in history of struggle between four state. मैंने बताया आपको मगध, कोशाला, वत्स एंड अवंती, ये चार किंगडम आपस में लड़ रहे थे to emerge as super power, but ultimately किसकी जीत हुई, मगध की हुई। क्यों, तो इसका रीज़न हम लोग देखते हैं। Magadha emerged as most powerful one, ठीक है। अब देखो कॉज देखो कि कॉज क्या है मगध के सक्सेस का, तो देखो Magadha enjoyed an advantage geographical position. हाँ, जोग्राफिकल पोजीशन क्यों, क्योंकि मगध जो है वो गैजेंटिक प्लेन में हुआ करता था, ठीक है, दोआब रीजन में, उसके कारण लैंड फर्टाइल होता था, ठीक है, और उसके आसपास में आयरन भी मिलता था, तो आयरन का वो लोग यूज़ करते थे वेपन बनाने में, ठीक है। क्रॉप ज़्यादा हो गया तो फूड सरप्लस हो गया, तो इस तरीके से वो लोग एक्सपेंड करते गए। और सबसे स्पेशल एडवांटेज क्या थी उनकी, कि उनका जो आर्मी था वो फर्स्ट था टू यूज़ एलिफेंट्स। अब देखो हॉर्स तो सब यूज़ करते थे उस टाइम, मगर एलिफेंट यूज़ करने वाला जो सबसे पहला था वो मगध था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है कि सबसे पहले एलिफेंट लार्ज स्केल में वॉर के अगेंस्ट कौन यूज़ करते थे, तो वो मगध यूज़ करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये चैप्टर का एंड होता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आएगा हरियांका डायनासिटी। उससे पहले मैं आपको ये मैप दिखा दूँ। देखो अब ये मैप देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो सिक्सटीन महाजनपद जो थे उसका लोकेशन देखिए, ये मगध जो सुपर पावर बन के उभरी है ना, ये देखो ये बिहार में थी और धीरे धीरे ये एक्सपैंड करते गई, एक्सपैंड करते गई, ठीक है। आप देखो बिहार में मगध मिल गया आपको, ठीक है, अंगा मिल गया जिसकी कैपिटल चंपा थी, वज्जी मिल गया, ठीक है। ये सारे जो है ये बिहार वाले हैं, ठीक है, बिहार के किंगडम में थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अश्मक, ठीक है, ये एकमात्र था जो साउथ में था, और साउथ में भी क्या गोदावरी और जो नर्मदा रिवर है उसके बीच का एरिया था। तो ये क्वेश्चन में आता है कई बार। इसके अलावा देखें तो अवंती मालवा रीजन में था, ठीक है, और मत्स्य, कोशाला, ठीक है, वत्सा, ये सब यूपी में थे। तो इस तरीके से आप ये मैप के, अ, मैप के, मैप को देख के अच्छे से समझ सकते हैं कि इनकी लोकेशन क्या थी, और आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा होगा, ठीक है। तो फाइनली हम लोगों ने ये चैप्टर एंड कर लिया। तो that's all in this video. मिलते हैं एक नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में। If you want to recommend anything please do it in comment box. I hope you enjoyed this video. Thank you and have a nice day.